B S six twenty twenty one model आज की डेट में भी वैल्यू फॉर मनी बाइक है। क्या इसे हमें बाइक करना चाहिए या नहीं? आज आपको हम इस वीडियो में इस तरह पूरी इन्फॉर्मेशन दे देंगे। क्यों ये गाड़ी वैल्यू फॉर मनी आपके लिए रहने वाली है? और अगर आप 125 सीसी कोई अच्छी बाइक ढूंढ रहे हैं तो क्यों आपको एक्स पी एक सौ पच्चीस के साइड जाना चाहिए? आज आपको इस वीडियो में पूरी इन्फॉर्मेशन मिलेगी तो वीडियो को बिना स्किप किए आप लोग एंड तक जरूर देखिएगा। चैनल पे जो लोग भी नए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, ताकि उनसे किसी भी तरह के हमारे बाइक और स्कूटी अपडेट मिस ना हो जाए, क्योंकि आप सभी के लिए हम रोज़ाना लेटेस्ट कंटेंट कवर करते हैं और आप सभी को अप टू डेट रखते हैं। चलिए फिर इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एस पी वन ट्वेंटी फाइव की, जो ये all new colour combination launch हुआ है। देख सकते हैं, इसके अगर कलर कॉम्बिनेशन के नाम की बात कर लें तो ये है एथलेटिक ब्लू मेटेलिक कलर। ये अभी कुछ ही टाइम पहले लॉन्च किया गया है, लगभग एक हफ्ते दो हफ्ते हो रहे इस कलर को लॉन्च हुए। कलर ओवरऑल आप चेकआउट कर सकते हैं, थोड़ी बहुत गाड़ी गंदी उसके लिए सॉरी, बाकी अगर ओवरऑल गाड़ी आप देख सकते हैं, इसका जो ग्रैब हैंडल है मेन वही एक चेंज आपको देखने को मिल जाता है। बाकी अगर आप इसके ओल्ड कलर देखेंगे तो वहाँ पे आपको रबड़ की कोटिंग देखने को मिलती है, यहाँ पे वो रिमूव कर दी गई है, बॉडी कलर ग्लॉसी फिनिश दे दी गई है। बाकी ये ऑल न्यू स्टिकर्स देख सकते हैं, आपको इसमें ऑल न्यू स्टिकर्स लगा दिए गए हैं। ये कलर कॉम्बिनेशन देख सकते हैं जो आपको वाइट रेड और ये ब्लू कलर कॉम्बिनेशन देखने को मिल जा रहा है। कहीं ना कहीं कलर ये बहुत सही लग रहा है देखने में, थोड़ा इसमें आपको अच्छी खासी ग्लॉसी फिनिश भी देखने को मिल रही है, तो ये कलर आपका शाइन भी करेगा, जो कि बहुत अच्छी बात है इस गाड़ी के बारे में। चलिए फिर बात करते हैं क्या ये गाड़ी वैल्यू फॉर मनी रहने वाली है। अगर आप 125 सीसी कोई बहुत ही बेहतरीन बाइक ढूंढ रहे हैं तो क्या आपको इस बाइक के साथ जाना चाहिए। सबसे पहले हम बात करते हैं इसकी प्राइसिंग वाइज, तो टोटल आपको इसमें दो मॉडल देखने को मिलते हैं, एक डिस्क और एक ड्रम। अगर हम ड्रम की बात कर लें तो ड्रम आपको लगभग seventy eight thousand ex showroom पड़ता है, और वहीं डिस्क की बात कर लें तो लगभग eighty two thousand ex showroom पड़ता है। तो लगभग चार हज़ार रुपये डिफरेंस है डिस्क और ड्रम में। ऑन रोड प्राइसिंग की बात करें तो डिस्क जो वेरिएंट है इसके लगभग एक लाख के आसपास कॉस्टिंग करती है, वहीं ड्रम जो इसकी नाइन्टी फाइव के आसपास कॉस्टिंग करती है। बाकी आप लोग अपने नियर बाई शोरूम में वो बिल्कुल कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा इसकी करेक्ट ऑन रोड प्राइसिंग के बारे में। बाकी इसी के पास एक दो हज़ार ऊपर नीचे कॉस्टिंग करेगी। तो अगर हम इसे एक लाख रुपए लगा रही है, हमारे पास टॉप एंड वेरिएंट अवेलेबल है जो कि इसकी डिस्क वेरिएंट है, आपको मैं दिखा देता हूँ। एलईडी हेडलैम्प सेटअप के साथ देखने को मिल जाती है, जो कि बिल्कुल इस गाड़ी को एक वैल्यू फॉर मनी पैकेज बनाता है। जिसका मीटर कंसोल है, फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलता है, एडवांस फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि एक बहुत अच्छी बात रहती है इस गाड़ी के बारे में। और कुछ बात कर लें तो आपको इसमें देख सकते हैं, आपको जो इसमें इंजन देखने को मिलता है वन ट्वेंटी फाइव सीसी का बी एस सिक्स कंप्लाइंट इंजन देखने को मिल जाता है विद एफ आई. तो एफ आई की मदद से जो गाड़ी माइलेज निकाल के दे रही है वो बहुत अच्छा माइलेज निकाल के दे रही है, लगभग साठ के आसपास का माइलेज निकाल के गाड़ी दे दे रही है, जो कि अगर आप देखेंगे एक सौ पच्चीस सीसी बाइक होने के हिसाब से बहुत अच्छा माइलेज, बहुत ही बेहतरीन माइलेज मिल रहा है। अगर आप सभी के पास एस पी एक सौ पच्चीस है तो कमेंट सेक्शन में आप लोग भी जरूर बताइएगा कि आपको इस गाड़ी से कितना माइलेज देखने को मिल रहा है, क्योंकि मैंने इसके ऊपर डिटेल वीडियो बनाया इसके माइलेज के ऊपर, आप कैसे इसका माइलेज अच्छा कर सकते हैं। लोग जो हमारी गाड़ी थी लगभग नौ हज़ार प्लस किलोमीटर चलने के बाद सत्तर के आसपास माइलेज शो करी थी मीटर कंसोल में, तो एक बहुत अच्छा माइलेज गाड़ी देती है। बाकी जो चेंज लोग पूछते हैं, देख सकते हैं एक माइनर से चेंज किया गया है गाड़ी में, बाकी कोई बड़ा अपडेट नहीं किया गया है। बैक से अगर आप गाड़ी देखेंगे तो बैक से भी आपको सिंपल एंड सिक्योर रखी गई है, आपको बल्ब टाइप वाली टेल लैम्प, बल्ब टाइप वाले इंडिकेटर देखने को मिलेंगे। तो कोई भी यहाँ एलईडी का ऑप्शन या अपग्रेडेशन कुछ नहीं आया अगर आप इसे ओल्ड मॉडल से कंपेयर या ओल्ड कलर से कंपेयर कर रहे हैं। बाकी इसकी बाइक की एक और अच्छी बात है, आप इसे कंफर्टेबल ऐड कर सकते हैं। फ्रंट में टेलीस्कोपिक, बैक में हाइड्रोलिक सस्पेंशन देखने को मिलता है, तो कंफर्टेबल ऐड आप गाड़ी से बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। कंफर्टेबल ऐड करने में आपकी गाड़ी बहुत मदद करने वाली है।
बाकी मैंने मीटर कंसोल की बात की, जो मीटर कंसोल में जो आपको एडवांस फीचर्स देखने को मिलते हैं वो बहुत अच्छे देखने को मिलते हैं। बाकी ओवरऑल आप स्विचेस देख सकते हैं। एक जो अच्छा स्विच इसमें देखने को मिलता है इंजन किल, जो कि बिल्कुल इस गाड़ी के वैल्यू फॉर मनी में एक ये पॉइंट भी ऐड होता है। इंजन किल और silent start feature, enhance smart power, मैं आपको वो भी दिखा दूंगा। बाकी इंजन किल का स्विच यहाँ सपोर्ट देखने को मिलता है। पहले होंडा का इसलिए कंप्लेन होता था कि होंडा अपने हॉर्नेट और एक्सब्लेड में भी इंजन किल स्विच प्रोवाइड नहीं करता था। आज से मैं आपको दो साल तीन साल पहले की बात बता रहा हूँ, जिसके लिए गाड़ी की सेलिंग भी थोड़ी बहुत डिक्रीज हो गई थी। लेकिन अब होंडा को ऐसा कंप्लेन किया, ऐसे लोगों ने, बहुत लोगों ने कंप्लेन किया कि आप इंजन किल स्विच प्रोवाइड करिए, तो अपनी लोअर सेगमेंट में भी ये इंजन किल स्विच प्रोवाइड करने लगे हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है और अच्छा काम बिल्कुल किया जा रहा है होंडा की तरफ से। इंजन किल स्विच एक कन्वीनियंट फीचर हो जाता है, बार बार आपको की ऑन ऑफ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, अपने इंजन किल की मदद से अपना इंजन ऑफ कर सकेंगे। बाकी आपको इसमें बी एस सिक्स कंप्लाइंट इंजन देखने को मिलता है। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग बताया था साइलेंट स्टार्ट फीचर जो मैं अभी आपको एक्सप्लेन कर रहा था, वो आपको बिल्कुल इस गाड़ी में देखने को मिल जाता है, जिसकी मदद से आपकी गाड़ी बहुत ही साइलेंट है, बहुत ही स्मूथली स्टार्ट हो जाती है। कहीं ना कहीं एक बहुत अच्छा फीचर है जो इस गाड़ी को वैल्यू फॉर मनी 125 में जस्टिफाई करता है। उसके बाद कुछ और बात कर लें गाड़ी के बारे में, तो गाड़ी की जो ब्रेकिंग आपको निकल के आती है जो बहुत अच्छी निकल के आती है। आपको फ्रंट में डिस्क देखने को मिलता है टू थर्टी एम का, बैक में आपको सी बी एस ब्रेकिंग का सपोर्ट देखने को मिलता है, जो कि होंडा की बहुत अच्छी ब्रेकिंग है, कॉम्बी ब्रेक सिस्टम, जिसकी वजह से आपकी रोड पर स्टेबिलिटी। अगर आपको इस गाड़ी को चालीस पचास के रफ्तार में चलाना है और आपको normal day to day life मतलब आपको सिटी राइड करनी है, तो उसके लिए गाड़ी आपके लिए बिल्कुल वैल्यू फॉर मनी होने वाली है। अगर आपको इसे सत्तर अस्सी नब्बे ले जाना है, सौ ले जाना है, तो बिल्कुल आप इस गाड़ी को बाई मत करिएगा, क्योंकि जो गाड़ी के टायर हैं वो थोड़ा आपको पतले देखने को मिलते हैं, अस्सी बाई सौ अठारह इंच ट्यूबलेस टायर बैक और फ्रंट में देखने को मिलते हैं। तो गाड़ी आपको माइलेज तो बहुत बेहतरीन निकालने वाली है, लेकिन अगर आप इसे अस्सी नब्बे तक चलाएंगे तो ज़्यादा मज़ा नहीं आएगा, आपको रोड पर ग्रिप नहीं मिलेगी। अगर आपको चालीस पचास साठ तक चलाना है तो बिल्कुल आपके लिए गाड़ी वैल्यू फॉर मनी होने वाली है और आप बिल्कुल इस गाड़ी से जा सकते हैं। कि जो इस गाड़ी में लुक निकल के आता है वो बहुत ही दमदार लुक आता है। आप गाड़ी की ओवरऑल लुक देख सकते हैं, लुक वाइज आपको कहीं से भी कोई शिकायत नहीं होगी। 125 की one of the best look वाली गाड़ी आपको होंडा कंपनी से पेश की गई है। ओवरऑल अगर इस गाड़ी की बात करें तो लुक आपको बहुत ही बेहतरीन निकल के आता है। आपको मीटर कंसोल बहुत अच्छा देखने को मिलता है, फ्रंट में डिस्क आपको ऑफर किया जाता है, इंजन के स्विच देखने को मिल जाता है, एलईडी हेडलैम्प देखने को मिल जाता है। उसके साथ ही साथ आपको सीबीएस ब्रेकिंग, जो होंडा की ब्रेकिंग है, कॉम्बी ब्रेक सिस्टम, उसका सपोर्ट है। E S P technology, enhance sun power, जो कि होंडा के साइलेंट स्टार्ट फीचर एक आपको देखने को मिलता है, इंजन किल स्विच देखने को मिल जाता और एक बहुत ही बेहतरीन माइलेज। माइलेज इसकी सबसे अच्छी बात मुझे लगी इस गाड़ी की, जो माइलेज निकल के आती है और साथ में जो इसमें इंजन देखने को मिलता है बहुत ही स्मूथ और बहुत ही कन्वीनियंट इंजन देखने को मिलता है। फाइव गियर सिस्टम बहुत सारी गाड़ी आती है। पावर फिगर्स वाइज बात करेंगे तो पावर फिगर्स भी इस गाड़ी के बहुत सही हैं, कोई उसमें शिकायत आपको नहीं महसूस होने वाली है। फ्रंट में टेलीस्कोपिक, बैक में हाइड्रोलिक सस्पेंशन आता है, तो कंफर्टेबल आइज वाइज भी आपको कोई शिकायत नहीं होगी। कंफर्टेबल राइड भी आप इस गाड़ी से बहुत ही आसानी से, बहुत ही आराम से निकाल सकते हैं। अगर आपके पास एस पी एक सौ पच्चीस है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि क्या आप गाड़ी से कंफर्टेबल राइड निकाल पा रहे हैं नहीं। तो फ्रेंड्स यही था डिटेल वीडियो। अगर आप एक सौ पच्चीस सीसी कोई बहुत ही बेहतरीन बाइक ढूंढ रहे हैं तो आप एस पी एक सौ पच्चीस को भी कंसीडर कर सकते हैं, जिसमें आपको फीचर्स एंड स्पेक्स देखने को मिलते हैं वो बहुत अच्छे देखने को मिलते हैं। जैसे कि गाड़ी की लुक, जो पहला पॉइंट रहने वाला, गाड़ी की लुक बहुत सही देखने को मिलती है। दूसरा गाड़ी का माइलेज, जो आज की डेट में मस्ट रिक्वायर्ड चीज़ हो गई, माइलेज आपको एक बेहतरीन चाहिए गाड़ी से, तो साठ के आसपास माइलेज गाड़ी निकाल के दे देती है बहुत easily. Engine kill switch, silent start feature, जो कि हमारा थर्ड पॉइंट रहने वाला है, जो कि आपको इस गाड़ी में ऑफर किया जाता है। हाइड्रोलिक सस्पेंशन बैक में, फ्रंट में टेलीस्कोपिक, जो कि आपको कंफर्टेबल राइड में मदद करते हैं, आपको comfortable ride day to day life में मदद करते हैं कंफर्टेबल राइड करने में।
उसके बाद इसका मीटर कंसोल, बहुत ही सही मीटर कंसोल देखने को मिलता है, अच्छे एडवांस फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, real time mileage, fuel efficiency, eco mode जैसे फीचर्स जो कि इस गाड़ी को कहीं ना कहीं बेहतर बनाते हैं एक सौ पच्चीस सीसी कॉम्पैक्ट बाइक में। उसके बाद आपको इसमें एलईडी हेडलैम्प सेटअप देखने को मिलता है, जो कि बिल्कुल आपको नाइट विजन में और थोड़ा बहुत रिस्पॉन्स वाइज भी बहुत अच्छा रिस्पॉन्स प्रोवाइड करने वाला है कि एलईडी हेडलैम्प सेटअप का अलग ही मजा आपको देखने को मिलेगा कि गाड़ी दूर से ही पहचान में आती है कि आपकी ये honda sp है। बाकी इसकी प्राइस मैंने आपको बता दी, जो प्राइसिंग पड़ने वाली है लगभग एक लाख के आसपास आपकी ये डिस्क वेरिएंट जो टॉप एंड वेरिएंट ये आपकी टच करने वाली है। बाकी अगर इसके लोअर वेरिएंट से जाएंगे ड्रम वेरिएंट के साथ तो वो भी आपको 95 के आसपास कॉस्टिंग करने वाली है। कोई बड़ा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है, बस आपको फ्रंट में डिस्क और ड्रम का ही डिफरेंस देखने को मिलेगा इसके डिस्क और ड्रम वेरिएंट में। तो आपका वैल्यू फॉर मनी है दोनों बाइक, आपको जिसके साथ जाना उसके साथ जा सकते हैं। अगर आपको ब्रेकिंग में क्योंकि रिस्पॉन्स चाहिए, ब्रेकिंग थोड़ा बेहतर चाहिए तो आप बिल्कुल आप इसकी डिस्क वेरिएंट ले सकते हैं। अगर आपको ब्रेकिंग वाइज कोई उतनी इशू नहीं है, आपको ब्रेकिंग कोई उतना ज़्यादा हार्ड नहीं करनी है, आपको नॉर्मल ब्रेकिंग करनी है, आपको चालीस पचास रफ्तार तो मैक्स टू मैक्स चलाना है, सिटी राइड है जहाँ पे आपको स्पीड नहीं ले पाते हैं, हर दूसरे मोड़ पे आपको रुकना पड़ता है, तो वहाँ पे आप ड्रम के साथ भी जा सकते हैं, क्योंकि ड्रम में भी ऐसा नहीं ब्रेकिंग खराब मिलेगी, ड्रम भी ब्रेकिंग अच्छी आपको ऑफर करेगा, लेकिन डिस्क के कंपेरिजन में थोड़ा आपको स्लो देखने को मिलेगा रिस्पॉन्स वाइज, क्योंकि डिस्क क्या है, डिस्क में आपको तुरंत पकड़ मिलती है और थोड़ा रिस्पॉन्स वाइज डिस्क आपका बेहतर देखने को मिलेगा। तो ये एक बड़ा डिफरेंस देखने को मिल जाता है डिस्क और ड्रम में। बाकी आपको जिसके जाना है उसके साथ जा सकते हैं, दोनों ही गाड़ियाँ वैल्यू फॉर मनी, डिस्क ले या ड्रम ले, रहने वाली आपकी honda sp एक सौ पच्चीस ही है। तो फ्रेंड्स यही था डिटेल वीडियो, होप करता हूँ आप सभी को वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ जरूर सब्सक्राइब करें जाएँ, ताकि आगे भी मैं आप सभी के लिए और भी ऐसी डिटेल वीडियो लेकर आता रहूँ। अगर आप सभी के मन में कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी क्वेरी हो, कमेंट सेक्शन जरूर पूछेगा। Thank you for watching video और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। इस वीडियो को भी अधिक से अधिक को शेयर करिए ताकि सबको समझ में आ सके क्या एक लाख रुपए प्लस लगाना इस गाड़ी वैल्यू फॉर मनी है या नहीं। Thank you.